हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही सिंपल और जल्दी बनने वाली साबूदाने की खिचड़ी बनाने की recipe देखेंगे। तो चलिए हम चलते हैं। यहाँ पर मैंने छोटा साबूदाना लिया है। इसको मैंने आधे घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। साबूदाना अच्छी तरह से फूल गया है। इसको हमें ज़्यादा देर नहीं फुलाना है, नहीं तो ये गीला बनेगा और कढ़ाई में पकड़ने लगेगा। यहाँ पर मैंने दो टमाटर बारीक काट के लिए हैं। यहाँ पर मैंने मूंगफली को भून लिया है और छिलके सहित इसको मैंने दरदरा पीस लिया है। यहाँ पर मैंने दो आलू लिए हैं, इनको लंबे लंबे काटे हैं। आप चाहें तो इसमें बॉयल आलू भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने घी लिया है, जीरा लिया है, नींबू का रस है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च है, उपवास का नमक है, शक्कर है। शक्कर आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ पर घी गर्म हो चुका है, इसमें अब हम जीरा डालेंगे। जीरा अच्छी तरह से चटक गया है, अब हम इसमें हरी मिर्च डालेंगे। हरी मिर्च को हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें आलू डाल देंगे। आलू को हम अच्छी तरह से चला लेंगे। आलू को हम थोड़ी देर के लिए ढक के पकाएँगे। देखिए, आलू हमारे अच्छी तरह से पक गए हैं। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर और आलू को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर अब हम नमक डालेंगे ताकि टमाटर में अच्छी तरह से पक जाए। यहाँ पर टमाटर पक चुके हैं। देखिए, आलू और टमाटर ने घी छोड़ दिया है। अब हम इसमें साबूदाना डालेंगे। यहाँ पर अब हम मूंगफली डालेंगे। मूंगफली और साबूदाने को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैंने यहाँ पर घी का यूज़ किया है। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। घी से इसका टेस्ट और भी बढ़ के आता है। यहाँ पर हम मीडियम फ्लेम में इसको ढककर 10 से 15 मिनट के लिए पकाएँगे। इसमें अब हम नींबू का रस डालेंगे, थोड़ी सी शक्कर डालेंगे। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसमें अब हम हरा धनिया डालेंगे। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। साबूदाने की खिचड़ी हमारी खिली खिली बनकर तैयार है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.